हाईएस्ट package college में किस स्टूडेंट को मिलेगा? चलो यार, आज यही आप लोगों को बता देता हूँ, एकदम सही से बताऊंगा एक्सप्लेन करके कि क्या आप लोग को करना चाहिए अगर आप लोग वो बच्चे बनना चाहते हो जिसको हाईएस्ट package college में मिलने वाला है। एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को कोई मतलब नहीं होना चाहिए दूसरे को कितना पैकेज मिल रहा है। जब आप ये बात बोलते हो कि यार हाईएस्ट पैकेज मुझे चाहिए, तब आप नेचुरली अपने आप को कंपेयर कर रहे हो बाकी स्टूडेंट से। लेकिन उसके बाद भी आज मैं आप लोगों को बताता हूँ कि क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं उस इंसान की जिसको हाईएस्ट package college से मिलता है। जब मैं college में था मेरे पास मल्टीपल ऑफर्स रहते थे, चाहे वो इंटर्नशिप हो चाहे वो जॉब हो। एक बार तो ऐसा भी था या तो मैं हांगकांग जा सकता था या मैं यूएस जा सकता था इंटर्नशिप करने के लिए, क्योंकि मेरे पास एक ही टाइम पर दो ऑफर्स थे। तब मेरे दोस्त मुझसे पूछते थे कि जहां बहुत सारे लोग फ्री इंटर्नशिप्स कर रहे हैं वहां मैं इतनी हाईली पेड इंटर्नशिप्स कैसे कर पा रहा हूँ, क्या मेरा अप्रोच है, क्या चल क्या रहा है यहाँ पर यार, मल्टीपल इंटर्नशिप्स लेके बैठा हुआ हूँ। बहुत सारे लोग आज की तारीख में भी मुझसे पूछते हैं कि यार मैं ऐसे कर रहा हूँ, क्या मुझे इतना पैकेज मिलेगा, क्या मुझे ये मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या मैं सक्सेसफुल होऊंगा कि नहीं होऊंगा। देखो यार, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट बताऊँ, मुझे नहीं पता। अगर आप मुझे बहुत लंबी चौड़ी सिचुएशन बताओगे कि मेरा यार हाईएस्ट लगेगा कि नहीं लगेगा, I am in no position to answer that, क्योंकि वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। मैं आपको कोई भी ऐसा आंसर नहीं देना चाहता जिससे कि आप लोग बाद में कहोगे यार मेरा तो लगा ही नहीं, आपने तो कहा था लग जाएगा, या मेरा तो लग गया, आपने कहा था नहीं लगेगा। देखो यार, मैं आपको वो बता सकता हूँ जो कि मेरे लिए जो चीज़ काम करी। सबसे पहली चीज़ जो कि मैं अपने दिमाग में रखता था वो ये था कि सी जी पी ए मैटर्स। आप लोगों को अपने सी जी पी ए बढ़ाना है कुछ भी करके। किसी भी पॉइंट पर ऐसा मत सोचो कि यार सी जी तो मैटर ही नहीं करता है, सी जी पी ए तो यार मैं, मैं नहीं हूँ वो इंसान जो किताब देख देख कर पढ़ के सी जी बढ़ाऊँ। उस तरह के इंसान आप मत बनो। आपको सी जी पी ए भी बढ़ाना है, वो भी आपका एक टैलेंट है। कैसे मुझे नहीं पता, आपका सी जी पी ए अच्छा होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी कंपनी सिर्फ सी जी पी ए के बेसिस पे शॉर्टलिस्ट करती हैं। तो अगर आपका सी जी पी ए लेटर से कम है, सेवन पॉइंट फाइव, सात, सिक्स पॉइंट फाइव इतना है और कंपनी ने रख दिया, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सेवन पॉइंट फाइव कम है, बट मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मान लो कंपनी ने रख दिया आठ, ठीक है, कि यार आठ से ज़्यादा जो है वो आ जाओ। और कभी-कभी तो कंपनी जो है कट ऑफ कुछ इस हिसाब से रखती है कि यार अगर उनको सिर्फ हज़ार बच्चे चाहिए इंटरव्यू के लिए, उनकी कैपेसिटी सिर्फ हज़ार को टेस्ट देने की है, तो वो क्या कहेंगे, वो कहेंगे यार टॉप हज़ार ले लो और उस हिसाब से सी जी पी का कट ऑफ रख दो, ले, ले आओ बच्चों को। अब मैं आता हूँ मेन मुद्दे पे। वो लोग जो कि कम सी जी पी वाले हैं, जिनका छः है सात है, वो थोड़ा सा इस पॉइंट पर डिप्रेस हो गए होंगे मेरी बात सुन के, कह रहे होंगे कि यार क्या हमारा कुछ नहीं हो सकता। ऑब्वियसली हो सकता है यार, अगर आप सिक्स सी जी पी वाले हैं, सेवन सी जी पी वाले हैं, शायद आप लोगों को बाकी डिपार्टमेंट्स में अच्छा करना पड़े। अगर आप लोग का सी जी पी अच्छा नहीं है तो जो बाकी फैक्टर्स हैं उनमें आप लोगों को उठाना पड़े अपनी स्किल्स को। लेकिन मैं बस आप लोगों को बता रहा हूँ कि फर्स्ट ईयर से दिमाग में रखो कि सी जी पी ए मैटर्स। फिर इसके बाद कभी भी आप लोग ये मत कहना कि मैं अपना स्टार्टअप कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग मैंने पर्सनली देखे हैं कि यार JavaScript में एक एप्लीकेशन बना लेते हैं, React नेक्स्ट जे एस में कहते हैं मेरा ये स्टार्टअप है।
जब भी आप इस तरह के वर्ड्स यूज़ करोगे किसी कंपनी के इंटरव्यू में आप लोग जा रहे हो तो कहीं ना कहीं उनको इस तरह की वाइब्स जाती हैं कि आप अपनी कंपनी बनाना चाहते हो या आप उनकी कंपनी में ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं टिकने वाले हो। और ऐसी वाइब्स अगर आप लोगों ने दे दी ना कंपनी को, तो वो आप लोगों को शायद कम पैकेज दे, क्योंकि उनके दिमाग में ये बात आ जाएगी कि ये इंसान टिकने वाला तो नहीं है, तो जितना भी काम हमें करवाना है एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में इस इंसान से करवाना है। तो आप लोग जब एक गोल लेके चल रहे हो कि यार मुझे पैकेज चाहिए, मुझे यहाँ पर सेलेक्ट होना है, तो उस गोल को अपने दिमाग में रखो, वहाँ पर स्टार्टअप को अपने बीच में ना लाओ, क्योंकि वहाँ पर आप गए हो उस जॉब को पाने और मैक्सिमम पैकेज के साथ पाने। इसके बाद एक और पॉइंट जो बोलना चाहूंगा वो ये है कि अंडरस्टैंड कि वो लोग इतना पैसा क्यों दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं वो इतना पैसा। आप सोचो ज़रा, अपने दिमाग लगाओ कि गूगल अगर एक महीने का लेट से पाँच लाख रुपए दे रही है इंटर्नशिप के पैसे, तो वो क्यों दे रही है? तो आप उस रीज़न को समझो और उस रीज़न को समझने के बाद इंटरव्यू में React करो उस हिसाब से, तब शायद आप लोगों के सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे। जब आप कंपनी को सामने वाले का पर्सपेक्टिव समझोगे तब आप लोगों के सिलेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि सब लोग अपने बारे में सोचते हैं, सब ये कहते हैं कि यार मेरा लग जाए पैकेज, मुझे इसीलिए चाहिए जॉब क्योंकि मुझे पैसों का ये ये करना है। सच बताऊं तो चाहे वो आपको आपके सामने मुंह पे कुछ भी बोलते हो, दे डोंट केयर. उन्हें बस इतना चाहिए कि उनको एक अच्छा कैंडिडेट मिले जो कि उनकी कंपनी को, उनकी ऑर्गेनाइजेशन को बहुत आगे लेकर जाए। ये बात मेरी याद रखना हमेशा। इसके बाद एक और बात बताना चाहूँगा, ये सारी जितनी भी कंपनीज होती हैं जो कि हाई पैकेज देती हैं, वो आपकी डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स की स्किल को सबसे ज़्यादा टेस्ट करती हैं। मैं यहाँ पर ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अगर React, नोड और ये सब चीज़ें कर रहे हो तो आपका नहीं लगेगा maximum package, but in most of the cases ये सब प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज होती हैं। इसीलिए आप लोगों का डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम बहुत स्ट्रांग होना चाहिए अगर आप लोग टारगेट कर रहे हो, सोच के चल रहे हो कि यार मुझे वो हाई पैकेज चाहिए। अब एक बात बहुत फैक्ट बोलूंगा, आप लोग इसको सुनने से पहले मुझे सच बोलने का मौका दो। मैं दिल पे हाथ रख के आप लोगों से सच बोल रहा हूँ। देखो यार, ऐसा होता है कि जो आई आई टीज़ होती हैं, ठीक है, और जो सी एस के स्टूडेंट होते हैं, जिनके पास सी एस मेजर होता है, वो कहीं ना कहीं एक अच्छी पोजीशन में होते हैं हाई पैकेज लेने के, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान रखना हमेशा कि अगर आप किसी दूसरे ब्रांच के हो शायद, या फिर आपका कॉलेज बहुत अच्छा नहीं है, आप लोगों के लिए थोड़ा सा उसके रिलेटिव में डिफिकल्ट होगा। मुझे पता है कमेंट में बहुत सारे लोग आएंगे, कहेंगे कि नहीं यार एक्सेप्शंस हैं, इस वाले कॉलेज से इतने करोड़ का पैकेज लगा है। यार मुझे पता है, लेकिन मैं आपको शायद दस बंदे गिनवा दूं जो आई आई टीज़ एन आई टीज़ से हैं, उनका करोड़ से पैकेज लगा है, लेकिन मेरी नज़र में टीयर थ्री वाले इतने बंदे नहीं हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ जो आई I T से नहीं है वो बेकार है, मैं जस्ट फैक्ट्स आप लोगों को बता रहा हूँ। कॉलेज मैटर करता है, करता है, करता है, चाहे आपको कोई कुछ भी बोले। अगर नहीं करता होता ना तो कोई बात ही नहीं कर रहा होता इन सब चीज़ों में। लोग बात इतनी ज़्यादा एक्सप्लेन इसीलिए करते हैं क्योंकि करता है। मैं ये बात इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मैं आई I T से पास आउट हूँ। तो इस सिचुएशन में आप लोग क्या करोगे जब आप किसी आई I T से नहीं हो या आपके पास सी एस नहीं है? आपको अपने आप को प्रूव करना पड़ेगा बाकी डिपार्टमेंट्स में, आपको कहीं ना कहीं स्टैंड आउट करना पड़ेगा उस बच्चे से जिसके पास कंप्यूटर साइंस आई I T में है, आपको कहीं ना कहीं उससे स्टैंड आउट करना पड़ेगा, तब आपको हाईएस्ट पैकेज मिलेगा। और इसके बाद भी is there a guarantee? No, There is no guarantee यार, इसकी कोई गारंटी नहीं कि आपको हाईएस्ट पैकेज मिलेगा, याद रखना हमेशा। तो उस माइंडसेट के साथ भी चलना, ठीक है। कोई भी इंसान जो कि आईआईटी के एग्जाम में बैठता है, जो कि टॉप करने वाला है, क्या उसे पता होता है मैं टॉप करने वाला हूँ? नहीं यार, कोई गारंटी नहीं होती है यार। एक भी क्वेश्चन गलत हो गया अगर किसी दूसरे इंसान से चार मार्क्स कम आ जाएंगे, वो rank two, rank four, rank six बन जाएगा और दूसरा बंदा रैंक वन बन जाएगा। तो कहीं ना कहीं लक भी काम करता है, ठीक है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार लक कुछ नहीं होता है, लक भी बहुत कुछ होता है। एक कंट्रोवर्शियल सी चीज़ और बोलूँगा यहाँ पर जो कि मेरे लिए काम करी, और वो ये थी कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा डोमेन को सीखें। बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार एक चीज़ पर फोकस करो, हाँ एक चीज़ को अपना मेजर फोकस बनाओ, लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी चीज़ों के बारे में आप जानते नहीं हो। Let me give you an example. मान लो आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट करते हो, बहुत बढ़िया, ठीक है, और आप एंड्रॉयड डेवलपमेंट के साथ Java में डीएसए मास्टर करके बैठे हुए हो, तो आप एंड्रॉयड एप्लीकेशन जो भी बनाते हो बहुत एफिशिएंट बनाते हो। लेकिन आपसे अगर कोई पूछता है कि यार डेटा साइंस आती है आपको, तो आप कहते हो यार मुझे डेटा साइंस तो आती नहीं, मैंने कभी की नहीं है, या आपने कभी की नहीं है। आप बहुत ही सिंपल सा अगर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए कि के मीन्स क्लस्टरिंग क्या होता है, या फिर आपसे पूछ लिया जाए कि ट्रेन टेस्ट स्प्लिट क्या होता है, तो कहीं ना कहीं शायद आप लोग अपॉर्चुनिटी मिस कर दो। या जैसे कि मान लो किसी को एंड्रॉयड डेवलपर चाहिए जिसको डेटा साइंस मशीन लर्निंग आती है, तो कहीं ना कहीं शायद आपको वो जॉब ना मिल पाए, क्योंकि आप तो सिर्फ Java डीएसए और एंड्रॉयड मास्टर करके बैठे हो और आपको इसके अलावा बाकी डोमेन्स की जीरो नॉलेज है एकदम। तो जीरो नॉलेज मत रखो, वन रखो, भले टेन आप एंड्रॉयड और Java डीएसए में रखो, लेकिन वन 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 सब में रखो, सबके बारे में एक बेसिक नॉलेज ज़रूर रखो। इसके बाद एक और टिप जो देना चाहूँगा वो ये है कि आप लोग अपनी इंग्लिश फर्स्ट ईयर से इंप्रूव करके रखो, क्योंकि ये चीज़ मैटर करती है। अगर आप लोग एक ऐसी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जाते हो जो कि शायद आप लोगों को यूएस क्लाइंट से बात करवाए, तो वो कहीं ना कहीं आपकी इंग्लिश स्पीकिंग स्किल ज़रूर जज करेंगे, भले ही वो ये कह दें आपसे कि हमें फ़र्क नहीं पड़ता आपकी इंग्लिश कैसी है, लेकिन उसके बाद भी वो करेंगे आपकी इंग्लिश स्पीकिंग को जज। लक भी मैटर करता है, गाइडेंस भी मैटर करता है, आप सही डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हो कि नहीं ये भी मैटर करता है, इसलिए गाइडेंस भी बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं इन सारी वीडियोज़ को बना रहा हूँ। देखो नेटवर्किंग बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। एक ऐसा इंसान जो कि आईआईटी से नहीं है, किसी भी अच्छे कॉलेज से नहीं है, सीएस से भी नहीं है, शायद उसको आता भी बहुत कम है, लेकिन वो जानता है गूगल के एक ऐसे एम्प्लॉय को जो कि गूगल में बहुत ऊपर है, वो कहता है कि यार मुझे प्लीज़ रेफ़र कर दो, उसको कम से कम इंटरव्यू मिल जाएगा, ठीक है। आप अगर बहुत कुछ अचीव करके भी बैठे हुए हो ना, तो आपको इंटरव्यू मिलना ही बहुत मुश्किल हो जाएगा इन बड़ी बड़ी कंपनीज में, लेकिन उस इंसान ने फ्री में इंटरव्यू पा लिया, तो हो सकता है लक अगर उसका चला, अगर कंपनी की रिक्वायरमेंट उस टाइम पर यानी कि राइट टाइम पर उसने इंटरव्यू दिया कि यार मान लो कंपनी को बहुत ही अर्जेंटली चाहिए एंड्रॉयड डेवलपर, और आपकी Android development skill on point है, बहुत महारथी भी नहीं हो आप, बेकार भी नहीं हो, आपकी ऑन पॉइंट है, तो कंपनी आपको हायर कर लेगी। गूगल ही क्यों ना हो, वो माइक्रोसॉफ्ट ही क्यों ना हो, वो कौन सी बड़ी कंपनी क्यों ना हो। इसीलिए कीप द कॉन्फिडेंस अप. अगर आप लोग को लगता है कि डाउनफॉल आ रहा है तो 10 सीढ़ी अगर आप लोग नीचे उतरते हो, 11 सीढ़ी आप लोग ऊपर चढ़ते हो, तो उसके बाद भी जो ओवरऑल इफेक्टिवली एक सीढ़ी आप ऊपर ही चढ़ रहे हो। और एक बात और हमेशा याद रखना कि यार सबका हाईएस्ट पैकेज नहीं लग सकता। एक कॉलेज में 10 लोग हैं तो 10 का हाईएस्ट पैकेज नहीं लग सकता। आपको हमेशा फोकस ये करना चाहिए कि यार मेरा फ्यूचर अच्छा रहे, मेरा फ्यूचर बहुत बढ़िया रहे, ये नहीं करना चाहिए कि यार मैं इन सबसे आगे रहूँ, ऐसी सोच आपकी नहीं होनी चाहिए। सिर्फ ये सोचकर मत चलो कि यार मुझे बाकी लोगों से आगे रहना है, भले ही मैं अपनी पर्सनल लेवल पर क्यों ना बिल्कुल बेकार हूँ, लेकिन जो मेरे नज़दीक हैं उनसे मुझे आगे रहना है। तो ये सोच कहीं ना कहीं आप लोगों को छोड़नी पड़ेगी। इसके बाद एक बात और जो मैं बोलना चाहता हूँ वो ये है कि एक महीना पहले, दो महीना पहले, तीन महीना पहले तैयारी करने मत बैठो। प्लेसमेंट की तैयारी एक दो तीन महीना पहले नहीं होती है। एक दो तीन महीना पहले शायद आप लोग रिविजन कर पाओ, लेकिन इंटरव्यू के टाइम पर या फिर जॉब का जो एग्जाम होता है उसके टाइम पर आप लोगों को वही चीज़ें काम आएंगी जो पिछले पाँच छः दस साल में आप लोगों ने सीखी है। ये मैं आपको एक्सपीरियंस से अपने बता रहा हूँ। सो यार बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि यार किस तरह से हाईएस्ट पैकेज पाना है, तो ये था मेरा टेक इस चीज़ पर। अगर आप लोगों के पास फेलो स्टूडेंट्स के लिए कोई बात है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। हम सब आपका कमेंट पढ़ने के लिए इंतजार कर रहे हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.